नमस्कार बिहार में इस समय प्रचंड गर्मी पर रही है और यह बिगत तेरह वर्सों का रेकॉर्ड तोड़ चुका है अप्रेल के महने में इतनी वीशन गर्मी देखने को नहीं मिलती थी अभी का ये समय बारह बजने को हैं आप देखिए किस तरह से ये धूल जैसी स्थिती और सून सान सरकें चारों तरफ सन्नाटा और ऐसा लग रहा है जैसे प्रयंग कारित त्रिश भागया हूँ हलाकि एक दो बाहन भी रूड पर आपको नजर आते होंगे लेकिन अधिकतर लोग ऐसी कठिन परिस्थिती में घर के अंदर ही रहना पसंद करते हैं बहुत ही भयंकर इस्थिती है ये क्योंकि प्रिथ्वी का तापमाल लगातार बढ़ता हुआ इंदीनों और नो दस बज़े के बाद भी घर से निकलना मुश्किल हो जाता है तेज हवाएं धूल भरी हवाएं चलती रहती हैं और लोगों का जीना बिहाल हो गया है तापमाल लगवक 44-45 डिगरी के करीब चिल चिलाती हुई धूप ये इस्थिती प्राया मई महिने में होती थी लेकिन इस वार अप्रेल में ही ऐसी भीशन इस्थिती देखने को मिल रही है लोगों का जीना बहुत कठिन हो रहा है फिर भी आवस्यक कारवस कुछ वाहन कुछ लोग अपने घर से निकल रहे इक्के दुक्के वाहन का आना जाना ये ग्रामिन परिवेश का दिरिश बहुत ही सुन्दर सा दिरिश ये गाउं की सरक सून सान सरक क्योंकि गाउं में लोग प्राया दोफर में घर के अंदर ही रहना पसंद करते हैं और अभी वही स्थिती है हलाकि इतनी भीशन गर्मी से बचने के साधन भी ग्रामी छत्रों में भी उपलब्द है अब प्राया गाउं में बिजली है लोगों के पास पंखे हैं कूलर हैं लेकिन विशेश साथनी बरत्ने की जवड़त है एशी गर्मी से बचने के लिए हमें अधिक से अधिक पानी का स्यवन करना चाहिए तरल्प दार्थ अधिक से अधिक लेनी चाहिए और तर्बूज कक्री आधि PCs करना चाहिए धन्यवाद किर्पिया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब अवश्य करें